Hello students, welcome to my YouTube channel aim on target. Friends, जैसा कि आपको पता है कि ग्यारहवीं का Spot Admission के लिए बिहार बोर्ड परीक्षा समिति के द्वारा आज से ऑनलाइन आवेदन किया जाएगा। इस वीडियो में कैसे आवेदन करना है, क्या करना है, कौन से डॉक्यूमेंट लेके जाना है, कब से कब तक आपका एडमिशन होगा, ठीक है, हर एक चीज़ सबूत के साथ मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ। और जो लड़के पहली बार आज चैनल पे आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाएंगे ताकि परीक्षा से संबंधित सारी जानकारी आपको सही समय पे और सटीक मिल पाए। साथ ही आप टेलीग्राम ग्रुप को और फेसबुक वाले ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा। उसमें बिहार बोर्ड परीक्षा समिति के द्वारा जो लेटर भेजा गया है वो मैंने ऑलरेडी भेज दिया है। तो आइए आज की इस वीडियो में हम देखते हैं कि कैसे क्या करना है और ऑनलाइन करते वक्त किन किन बातों का ध्यान रखना है। तो जैसा कि आपको दिख रहा है कि सत्र 2022 और 24 में जो लड़के ग्यारहवीं में एडमिशन लेना चाहते हैं वो कल, यानी कल ये नोटिस आया था, लेकिन आज 27 तारीख से 29 तारीख तक ऑनलाइन आवेदन लिया जाएगा। ठीक, जिस कॉलेज में जितना सीट खाली है उसका लिस्ट 27/9/2022 को ऑनलाइन ही जारी किया जाएगा। मतलब किस स्कूल में, किस कॉलेज में कितना सीट खाली है ये भी आज ही जारी किया जाएगा। ऑनलाइन आवेदन वही छात्र करेंगे जिन्होंने इंटर में नामांकन के लिए अभी तक ऑनलाइन आवेदन नहीं किया है। ठीक है, जो आवेदन कर लिए हैं एडमिशन के लिए उनको नहीं करना है। वैसे छात्र जो आवेदन किए हैं लेकिन लिस्ट में नामांकन आने के बाद नामांकन कराने से या कोई कारण से उनका आवेदन OFSS से रद्द हो गया है। ठीक है, कोई भी या तो आप फोटो सही नहीं दिए होंगे या सिग्नेचर सही नहीं दिए होंगे या मार्कशीट सही नहीं दिए होंगे, तो किसी न किसी कारणवश अगर जिनका रद्द हो गया है वो आवेदन करेंगे। जिससे जिस छात्र का अभी तक नामांकन नहीं हुआ है, आवेदन रद्द नहीं हुआ है, ठीक, मतलब आवेदन करेंगे। जैसे अगर आप कोई नामांकन अगर अभी तक आपका नहीं हुआ है, मतलब एडमिशन नहीं हुआ है और आवेदन रद्द नहीं हुआ है, ठीक, तो भी आप छात्र जो हैं वो कर सकते हैं। लॉगिन करने के लिए आपको डाउनलोड करना पड़ेगा पहले वो आवेदन पत्र, उसके बाद उसको कॉलेज में जमा करना पड़ेगा। ऑनलाइन जो प्रोसेस होता है वो हम इस पे ऑलरेडी वीडियो हम बना दिए हैं, आप जाके देख सकते हैं और उसका एडमिशन हो जाएगा। ठीक, दूसरा बात है कि सामान्य आवेदन पत्र कॉलेज में जमा किए हुए छात्र छात्राओं के स्पॉट मेरिट लिस्ट भी कॉलेज के द्वारा 30/9/2022 को जारी किया जाएगा। मतलब अगर आप आवेदन कर देते हैं तो उसके बाद 30 तारीख को आपका लिस्ट जारी किया जाएगा, जिसमें स्कूल, कॉलेज या नोटिस बोर्ड के माध्यम से आपको ये जानकारी दी जाएगी। 30 तारीख से लेकर 2 तारीख तक कॉलेज में जाकर Spot Admission करा सकते हैं। मतलब 30 तारीख को लिस्ट आएगा, उसी दिन से आप जाके दो तारीख तक आवेदन के माध्यम से जो आप किए हैं ऑनलाइन, आप जिस स्कूल में चाहें आप एडमिशन ले सकते हैं। साथ ही आपको एक दो बातों को ध्यान में ये रखना है कि Spot Admission शुरू होगा तीस तारीख से, लेकिन आवेदन कब से होगा तो आज से लेकर तीस उनतीस तारीख तक, ठीक, आज से लेकर सत्ताईस तारीख से लेकर उनतीस तारीख तक ये Spot Admission के लिए ऑनलाइन किया जाएगा। एडमिशन शुरू होगा तीस तारीख से लेकर दो तारीख तक, सॉरी तीन तारीख तक, ठीक। यहाँ पे आप देख सकते हैं फी आपका कितना लगेगा, तो आपको फी दे, देना है तीन सौ पचास रुपये, ठीक। साथ में इसमें पचास रुपये सर्विस टैक्स जो अगर साइबर कैफे से आप करवाते हैं तो वो लेते हैं अलग से, तो पचास रुपया एक्स्ट्रा ऐड कर लीजिएगा, लगभग पाँच सौ रुपया के लमसम में आपको लगेगा, बाकी हर चीज़ हो जाएगा। आइए तो अगले पेज पे देखते हैं कि आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट ले जाना है। तो कॉलेज में नामांकन के लिए ये जरूरी जो कागज़ है इसको आप लेके जाते हैं और अच्छे से, तो आपका पहले बार में एडमिशन हो जाएगा गारंटी के साथ। टेंथ पास जो मार्कशीट है वो ले लीजिएगा, जो आपके स्कूल कॉलेज में बहुत पहले ही आ चुका है, ठीक। फोटो एकदम अच्छे से कलर रंगीन फोटो, सिग्नेचर करके देख लीजिएगा एकदम अच्छे से, पूरा पता जो आधार कार्ड में आपका पता है वो, मोबाइल नंबर खुद का होना चाहिए और चालू चाहिए, मतलब मोबाइल नंबर आपका खुद का होना चाहिए और वो कभी बंद ना हो। साथ ही ईमेल आईडी खुद का होना चाहिए और चालू होना चाहिए, मतलब मोबाइल नंबर और उसमें जो ईमेल आईडी है आपका एक परमानेंट वाला वो होना चाहिए, ठीक। तो हर चीज़ समझ में आ गया। इसका लिस्ट अभी हम आपको टेलीग्राम ग्रुप में, ये जो पेज है कि आपको क्या क्या लेके जाना है, ये भी हम आपको टेलीग्राम ग्रुप में भेज देते हैं, साथ ही फेसबुक वाले ग्रुप में भी। तो हर चीज़ समझ में आ गया कि आपको 27 से लेकर 29 तारीख तक आवेदन करना है ऑनलाइन रूप में। कहाँ से? तो स्कूल से, ठीक। 30 तारीख को लिस्ट आएगा, लिस्ट आने से के बाद 30 तारीख से ही लेकर 3 तारीख तक, ठीक है, 3 तारीख तक नामांकन होगा, यानी एडमिशन होगा। नामांकन होने के बाद आपको 30 तारीख को लिस्ट आ जाएगा, उसी दिन से एडमिशन भी होने लगेगा। ध्यान रखिएगा, स्कूल में, कॉलेज में, जहां भी आप एडमिशन लेना चाहते हैं वहां देख लीजिएगा कितना सीट खाली है, आर्ट्स के लिए, कॉमर्स के लिए, साइंस के लिए, उसके अनुसार ही आप उस स्कूल में एडमिशन लीजिएगा। लगभग आपको पाँच सौ रुपये तक खर्चा आएगा ऑनलाइन करने में, तीन सौ पचास रुपया और पचास रुपया या कोई कोई सौ रुपया भी साइबर कैफ़े में लिया जाता है। तो देख लीजिएगा आपके क्षेत्र में कितना रुपया लग रहा है, ठीक है। अगर इसके बाद भी अगर कोई डाउट हो तो आप हमको कमेंट में बता सकते हैं। साथ ही जो लड़के पहली बार चैनल पे आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। क्लास नाइन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक की पढ़ाई हमारे इस चैनल पर होती है और वो भी आप जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं कितना वीडियोज़ है, क्या है। साथ ही परीक्षा से संबंधित सारी जानकारी, एग्जाम के न्यूज, हमारे इस चैनल पर सही, सटीक और सबूत के साथ दिए जाते हैं। ये जितना भी मैंने चीज़ बताया है उसका सबूत मैंने टेलीग्राम में और फेसबुक वाले ग्रुप में पहले ही भेज दिया है। साथ ही टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना है और फेसबुक वाले ग्रुप को भी लिंक डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी दिया गया है। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए जानकारी के साथ। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत।